हेलो दोस्तों, आप सबका OPS STUDY SOLUTION में स्वागत है। तो दोस्तों ये जो वीडियो है bihar open board के स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। वैसे स्टूडेंट जिन्होंने इस बार जून जुलाई सेशन 2021 में जो है एग्ज़ाम दिया है, जो भी जून जुलाई सेशन 2021 के स्टूडेंट है और उनके Admit card पे जो है कुछ भी गलती है, कोई भी करेक्शन करवाना है, जैसे कि मम्मी के नाम में गलती है, पापा के नाम में गलती है, आपके अपने नाम में गलती है, डेट ऑफ बर्थ आपको सुधार करवाना है, डेट ऑफ बर्थ में आपका गलती है, या फ़ोटो भी आपका Admit card पे नहीं शो कर रहा है, तो किस तरह से जो है आप सुधार करवाएंगे अपना डिटेल Admit card पे किस तरह से करेक्शन करवाएंगे, तो सारा डिटेल इस जानकारी में देने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देख लीजिएगा तो आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि क्या-क्या प्रोसेस है। आपको एप्लीकेशन नहीं लिखना आता, बहुत सारे स्टूडेंट को एप्लीकेशन नहीं लिखना आता, तो किस तरह से आप एप्लीकेशन लिखेंगे और कहाँ जा कर के आपको सुधार करवाना है, तो सारा प्रोसेस मैं बता रहा हूँ, बताने वाला हूँ, सारा डिटेल मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। जो भी bihar open board के स्टूडेंट है तो सभी को जो है ये वीडियो देखना जरूरी है। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक नहीं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं आपको बता देने वाला हूं दोस्तों, अगर आपके Admit card पे किसी भी तरह की गलती है, ठीक है, बहुत सारी गलती जो होती है, पिछली वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि अगर आपके Admit card पे कोई भी समस्या है, मतलब कि किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, तो मैक्सिमम स्टूडेंट का जो कमेंट्स आया था कि सर मेरे Admit card पे date of birth, DOB गलत है, नाम में स्पेलिंग मिस्टेक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको करना पड़ेगा एक एप्लीकेशन लिखने पड़ लिखना पड़ेगा। मैं लास्ट में जो है आपको एप्लीकेशन किस तरह से लिखते हैं ये भी बताऊंगा, पहले आप समझ लीजिए क्या क्या प्रोसेस है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा, ठीक है। और वो एप्लीकेशन लिख करके आपको क्या करना पड़ेगा, स्टडी सेंटर में जाकर के आपको टीचर से साइन और मोहर करवा लेना, ठीक है। और जैसा भी आपका मतलब जिस तरह का भी अगर आपके नाम में गलती है तो नाम के रिगार्डिंग जो है कि सर मेरा नाम गलत है, वो मैं लास्ट में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। या फिर डीओबी में गलत है तो सब्जेक्ट दे दीजिएगा, डीओबी में मेरा ये सुधार करवाना। एप्लीकेशन लिखना ज़रूरी है, बगैर एप्लीकेशन लिखे हुए मत जाइएगा, ठीक है। आपको जो है एप्लीकेशन लिख लेना है। उसके बाद करना क्या है, आपके स्टडी सेंटर में अपना स्टडी, आपके स्टडी सेंटर का नाम जो है Admit card पे दिया होगा, ठीक है। तो Admit card पे देखिए, अगर आपको नहीं पता है स्टडी, स्टडी अपना स्टडी सेंटर, तो वहाँ पे जाइए, स्टडी सेंटर में जाइए, टीचर से क्या करना है, उस एप्लीकेशन पे आप, आप लोगों को क्या करना है, साइन मोहर करवा लेना है, ठीक है। साइन मोहर करवाने के बाद आप जो है डायरेक्ट जो है bihar open board BBOSE office Patna में जो है मीठापुर में है, ठीक है। मैं आपको एड्रेस भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप आ, उस एड्रेस पे जा, जा सकते हैं। बिहार ओपन बोर्ड का हेड ऑफिस है मीठापुर पटना, ठीक है।
तो वहाँ आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। आ, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता देने वाला हूँ, स्टडी सेंटर के टीचर जो है, <clears throat> स्टडी सेंटर के टीचर क्या है, अगर आप उनको उनसे करवाइएगा तो वो आपसे ज़्यादा पैसा ले लेंगे, ठीक है। तो, <clears throat> तो सॉरी दोस्तों, ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, स्टडी सेंटर में वो नहीं डाल, एप्लीकेशन नहीं जमा करना है, क्योंकि देखिए नियम तो यही है कि आपका जो भी काम है वो आप अपने स्टडी सेंटर में एप्लीकेशन दीजिए, तो वो आपके जो स्टडी सेंटर के जो टीचर है वही आपके सारे काम करेंगे, सुधार करवा देंगे। लेकिन अभी क्या है, स्टडी सेंटर के टीचर जो है बहुत सारा पैसा आपसे मांगेंगे, तो ऐसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, खुद से जाएंगे ना बिहार ओपन बोर्ड के BBOSE के ऑफिस में, तो आप अच्छे से जो है हाथों हाथ जो है जो भी अपना एप्लीकेशन देंगे, सारा कुछ प्रोसेस है, आपका काम जो है सही होगा। स्टडी सेंटर के टीचर पे कोई भरोसा नहीं है वो आपका काम करवाएगा कि नहीं करवाएगा, ठीक है। तो आपको क्या कर लेना है, हाँ, लेकिन साइन और मोहर जो आपको स्टडी सेंटर के टीचर से करवाना, जो आपके आप जो भी एप्लीकेशन लिखिएगा उस पर करवाना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद जो है आप अपना आधार कार्ड ले लीजिएगा, ठीक है, आधार कार्ड ले लीजिएगा। मैं आपको एक बात बता देना चाहूँगा, आधार के, आधार कार्ड के, आधार कार्ड में जो आपकी डिटेल रहती है, जो डेट ऑफ बर्थ है, जो नाम है, जो एड्रेस है, वो सारा चीज़ जो है आपके Admit card पे आ जाएगा, ठीक है। तो मेन आपका आधार कार्ड है, अगर आधार कार्ड में कोई गलती है तो उसको आप जाकर के सुधार करवा सकते हैं। तो चलिए ये सारी चीज़ें होंगे। आप मार्कशीट का एक फोटोकॉपी, मार्कशीट तो आपको मिला नहीं होगा, तो Admit card का एक फोटोकॉपी ले लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया, ये दो चीज़ ले लीजिएगा, Admit card का एक फोटोकॉपी ले लीजिएगा, फोटो वगैरह जो भी है आपको ले लेना है, और बिहार ओपन बोर्ड के ऑफिस में चले जाना है, ठीक है। आप याद रखिएगा जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप उस पर साइन जरूर कर लीजिएगा। चलिए ठीक है, आ, ये सारा चीज़ है, तो ये सारा प्रोसेस है, ठीक है। तो आपको किस तरह से एप्लीकेशन लिखना है तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। एप्लीकेशन जो है आपको किस तरह से लिखना है, तो चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ। आपने समझ लिया। सबसे पहला काम क्या करना है, एक एप्लीकेशन लिख लेना और स्टडी सेंटर के टीचर के पास जाइए और वहाँ से उससे साइन मोहर करवा लेना है। उसके बाद आपको आधार कार्ड का फोटोकॉपी, ठीक है। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ है तो भी ले सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट का फोटोकॉपी ले लीजिएगा, Admit card का फोटोकॉपी ले लीजिएगा, ठीक है। ओरिजिनल Admit card भी ले लेकर के जा सकते हैं, जरूरत पड़ सकता है, ठीक है। तो आप वहाँ पे उसके बाद आपको करना क्या है, मीठापुर जो है बिहार ओपन बोर्ड के ऑफिस में, मेन ऑफिस में, हेड ऑफिस में चले जाना है और वहाँ पे जमा कर देना है। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी आपको लास्ट में बताने वाला हूँ कि आपको एप्लीकेशन जो है किस तरह से लिखना है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को एप्लीकेशन लिखना नहीं आता है। तो चलिए मैं बता तो दोस्तों आप लोगों को एप्लीकेशन किस तरह से लिखना है यहाँ पे देख सकते हैं, ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है, आपको यही एप्लीकेशन लिखना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, ऊपर में आपको लिख देना है सेवा में श्रीमान उप निर्देशक विद्यार्थी विभाग पटना, और यहाँ पे तीन एस लिखा हुआ है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है।
तो ये आपको लिख देना ऊपर में फॉर्मेट। नीचे में आपको विषय लिखना है। अगर आपके जन्मतिथि में कोई मिस्टेक है तो लिख दीजिए लिख दीजिएगा विषय है जन्मतिथि सुधार करने के संबंध में। अगर आपके नाम में कुछ गलती है, स्पेलिंग वगैरह है, तो बोल दीजिएगा कि मेरे नाम में नाम मेरा नाम सुधार करने की करने के संबंध में, ठीक है। आपके मम्मी पापा जो भी जिस तरह का भी आपका सब्जेक्ट रहेगा तो विषय में यहाँ सब्जेक्ट में भी लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको, और ऊपर में आपको ये देना, ये आप विशेष याद रखिएगा, कुछ भी मत लिखिएगा। सेवा में श्रीमान उपनिर्देशक विद्यार्थी विभाग पटना ए ट्रिपल एस लिख देना आपको ब्रैकेट में, समझिए। तो इस तरह से आपको लिखना। और नीचे में आ जाइए, सविनय निवेदन यह है कि मेरा नाम, आपको यहाँ पे अपना नाम देना है, फिर पिताजी का नाम देना है, फिर रोल नंबर देना है, फिर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, इनरोलमेंट नंबर ये आपके Admit card पे मिल जाएगा, जो भी क्लास है वो दे दीजिएगा। और आप कारण बता दीजिएगा कि किस तरह से मतलब गलती हो गया, क्या या ऑनलाइन करते वक्त गलती हो गया, एडमिशन लेते वक्त गलती हो गया, तो लिख दीजिएगा कि एडमिशन करते वक्त मेरा जो है जन्मतिथि जो है गलत हो गया, या फिर ऑनलाइन फॉर्म भरते समय को किसी भी तरह जब गलती हो जाए, या फिर आ, या बिहार ओपन बोर्ड के द्वारा ही कुछ गल, गलती हुआ है तो उसके वो भी लिख सकते हैं कि सर मेरा जब Admit card आया तो गलत आया, मैंने लेकिन मैंने डिटेल सही भरा था, तो वो कारण लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जन्म तिथि डैश है, तो आपको लिख देना है कि मेरा सही जन्म तिथि कितना है, इतना अपना जो भी आपका सही जन्म तिथि है वो लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे लिख दीजिएगा, लेकिन फॉर्म भरते समय या कारण लिख दीजिएगा, गल फॉर्म भरते समय जन्म तिथि जो है गलती से इतना हो गया, ठीक है, या एडमिशन करते वक्त। और यहाँ पे देख सकते हैं अतः श्रीमान से निवेदन है या करवत प्रार्थना है कि जन्मतिथि इतने जो भी गलत है यहाँ पे लिख दीजिएगा, इतने को गलत को मतलब सुधार करके सही कर दीजिएगा, जितना सही है इतना लिख दीजिएगा। इसके लिए मैं श्रीमान का सदा के लिए आभारी रहूँगा, ठीक है। और नीचे में आपको आपका आज्ञाकारी छात्र लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना नाम देना है, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में दीजिएगा, जिससे कि आप जो जैसा सिग्नेचर करते हैं उस तरह से आप यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा, समझ गए। या बाद में भी आप यहाँ पे सिग्नेचर कर सकते हैं, क्योंकि सिग्नेचर मैच होना चाहिए आपका। और यहाँ पे देख सकते हैं रोल नंबर, यहाँ पे आपको रोल नंबर देना है, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, क्लास दे दीजिएगा, अपना मोबाइल नंबर नीचे में लिखना ना भूलिएगा, अपना मोबाइल नंबर ज़रूर दे दीजिएगा, जिससे कि कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आपको जो है मोबाइल नंबर से बात कर लिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, अपने जो स्टडी सेंटर के टीचर है उनसे साइन और मोहर करवा लेना है, समझ गए। उसके बाद जमा कर दीजिएगा तो उधर से भी आपको क्या है कि साइन मोहर करके ही देगा, समझ गए, आपके एप्लीकेशन फॉर्म पे साइन मोहर मोहर करके देगा, ठीक है दोस्तों।
आपको कर, कर क्या लेना है, देखिए थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा कि जो भी एप्लीकेशन लिख रहे हैं उसका एक फ़ोटोकॉपी आप ज़रूर करवा लीजिएगा, ठीक है। जैसे ये एप्लीकेशन लिखा है इसका फ़ोटोकॉपी करवा लीजिएगा, क्योंकि आपको जो है एक जो है BBOSE ऑफिस में रख लिया जाएगा, ठीक है, और एक आपको जो है दे दिया जाएगा साइन मोहर करके, ठीक है। एक क्या कर लिया जाएगा, रख लिया जाएगा और एक आपको दे दिया जाएगा, एक रिसीविंग के तौर पे आपको दे दिया जाएगा, समझ गए। तो चलिए देख सकते हैं आप, ये फॉर्मेट है। चलिए मैं स्लाइड करके दिखा देता हूँ, जो भी स्टूडेंट को लिखना नहीं आता है तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, फॉर्मेट है ये। चाहे आपके दोस्तों क्या है कि नाम में गलती है, जन्मतिथि, किसी भी तरह की त्रुटि है, तो आपको जो है इसी तरह का एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है। तो आप ये एप्लीकेशन लिख करके जो है अपना सारा कुछ जो है सुधार करवा सकते हैं। और इस, और इस एप्लीकेशन के साथ मैंने तो बता दिया, इसका फ़ोटोकॉपी ले लेना आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, एक आधार कार्ड, आधार कार्ड मस्ट है, ठीक है। जन्म तिथि DOB ले लीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, Admit card ले लीजिएगा, Admit card का फ़ोटोकॉपी ले लीजिएगा, ठीक है। और सब पे जो है साइन मोहर जो है स्टडी सेंटर वाले टीचर का करवा सकते हैं, ठीक है। अपना भी साइन मोहर करवा लीजिएगा पीछे में जो भी फ़ोटो कॉपी, ये सारे डॉक्यूमेंट्स के फ़ोटो कॉपी लगेंगे आपको, समझिए। तो ये तीन चार डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं। और जो आपको पैसा लगेगा, पैसा मेरे हिसाब से नहीं लगेगा, ठीक है, फ्री में हो जाएगा आपको, बस एप्लीकेशन देना, आपका सुधार हो जाएगा एक महीना के अंदर, समझिए दोस्तों। तो इस तरह से आपको सुधार करवा करवा लेना है। तो आशा करता हूँ सारा डिटेल आपको पता चल गया होगा कि आप अपना Admit card जो है किस तरह से सुधार करवाएंगे। मैंने सारा कुछ आपको बता दिया, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। और आपको किसी भी तरह की समस्या आती है तो दोस्तों क्या कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में जाकर के आप कमेंट्स ज़रूर करें। जितना हो सके आपको जो है कमेंट्स करना है, अपनी समस्या बताना है। मैंने पिछली वीडियो में सब सारे स्टूडेंट, जितने भी मेरे स्टूडेंट है कमेंट्स किए थे, सबका मैंने सॉल्यूशन बताया। मैं एक एक कमेंट्स का रिप्लाई देता हूँ। आपको व्हाट्सएप नंबर पे मेरे नहीं जाना है, वहाँ पे बहुत तरह का फेक मैसेज आता है, इसलिए मैं ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता वहाँ पे। आपको जो है यूट्यूब चैनल के जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको जो है जो इस जिस तरह का भी आपको जो भी लगता है आप कमेंट्स ज़रूर किया कीजिए, ठीक है। कमेंट्स से पता चलता है कि क्या प्रॉब्लम है, नहीं है, किस तरह का वीडियो बनाना चाहिए, तो सारा कुछ पता चलता है। आप कमेंट्स करना ना भूलें, आप अपना प्रॉब्लम समस्या जो है कमेंट्स बॉक्स के ज़रिए जो हम लोगों तक पहुंचा सकते हैं, हम लोग उसका सॉल्यूशन ज़रूर करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की वीडियो के लिए हमारे साथ चैनल के साथ जुड़े रहिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.